स्वागत है आपका travel info with Hanif में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक के मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, आपके लाइक करने से मुझे और नए वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम जानकारी हासिल करेंगे महाराष्ट्र राज्य की उपराजधानी वाले शहर nagpur के नागपुर जंक्शन रेल्वे स्टेशन के बारे में, मगर उससे पहले थोड़ा nagpur के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। दोस्तों, nagpur भारत और महाराष्ट्र राज्य का एक प्रमुख शहर है। nagpur भारत के मध्य भाग में स्थित है। nagpur भारत के बड़े शहरों की पंक्ति में तेरहवें नंबर पर आता है और महाराष्ट्र का तीसरा सबसे बड़ा शहर है और विदर्भ विभाग का सबसे बड़ा शहर है। nagpur संतरा के लिए मशहूर है, इसलिए लोग इसे संतरा नगरी के नाम से भी जानते हैं। nagpur को भारत का दूसरे नंबर का ग्रीनेस्ट सिटी यानी हरी शहर भी माना जाता है। nagpur का नाम nagpur शहर के पुराने हिस्से से बहने वाली नाग नदी से लिया गया है और इसके अलावा नाग सांप यहाँ पर ज़्यादा पाया जाता था, इसलिए भी nagpur का नाम nagpur रखा गया। nagpur के पश्चिमी हिस्से में मौजूद अंबाझरी झील भी nagpur की सुंदरता को बढ़ाती है। पश्चिमी nagpur में रामदास पीठ के पास दीक्षा भूमि स्थित है। यहाँ पर सांची स्तूप जैसी एक शानदार इमारत भी बनी हुई है। इसके अलावा बालाजी मंदिर, अदासा, रामटेक, सीताबर्डी किला, नगरधन, मरकड़, खेकरावाला जैसे बहुत सारी घूमने की जगह nagpur ज़िले के अंदर आती है। nagpur में doctor Baba Saheb Ambedkar international airport है, जिसे सोनेगांव एयरपोर्ट भी कहते हैं। इसके अलावा नेशनल हाईवे चौवालीस, सैंतालीस और तिरपन nagpur को देश के प्रमुख शहरों से जोड़ता है, जैसे मुंबई, संबलपुर, कोलकाता, वाराणसी और कन्याकुमारी जैसे शहरों से सड़क मार्ग से पहुंचा जा सकता है। दोस्तों, रेल मार्ग के बारे में nagpur एक व्यस्त रेलवे जंक्शन है और इसीलिए नागपुर जंक्शन रेल्वे स्टेशन राज्य का एक प्रमुख रेलवे जंक्शन है। नागपुर जंक्शन मध्य रेल का एक बहुत बड़ा और व्यस्त रेलवे मंडल के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ से मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, कोल्हापुर, पुणे, अहमदाबाद, हैदराबाद, वाराणसी, भुवनेश्वर, त्रिवेंद्रम, कोची, बेंगलुरु, मैंगलोर, पटना, इंदौर और सीतामढ़ी आदि शहरों के लिए सीधी रेलवे सेवा उपलब्ध है। तो चलिए जानते हैं नागपुर जंक्शन के बारे में। दोस्तों, हावड़ा, मुंबई और दिल्ली चेन्नई ट्रंक लाइन पर आने वाला एक महत्वपूर्ण जंक्शन यानी नागपुर जंक्शन है। nagpur junction A one category वाला रेलवे स्टेशन है और भारत के सबसे ज़्यादा बुकिंग वाले रेलवे स्टेशन की श्रेणी में टॉप के सौ रेलवे स्टेशन में nagpur का शुमार होता है। नागपुर रेलवे स्टेशन की स्थापना सन अठारह सौ सड़सठ में हुई थी और सन उन्नीस सौ अट्ठासी और उन्नबे में बल्लारशाह nagpur, सन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में nagpur आमला और सन उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में थरसा nagpur इस रेल मार्ग का इलेक्ट्रिफिकेशन का काम पूरा किया गया। नागपुर जंक्शन से रोज़ाना लगभग डेढ़ लाख लोग सफ़र करते हैं।
दोस्तों, नागपुर जंक्शन में कुल आठ प्लेटफॉर्म मौजूद हैं और यहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइन ट्रिपलिंग का काम चल रहा है। ये जंक्शन पॉइंट है बड़नेरा, गोंदिया, इटारसी, छिंदवाड़ा और नागभीड़ जंक्शन का। नागपुर जंक्शन भारतीय रेल के मध्य रेल का एक डिवीज़न है। नागपुर जंक्शन की समुद्र सतह से ऊंचाई है 309 मीटर। यहाँ पर लगभग दो ट्रेनों का ठहराव रहता है और यहाँ से लगभग पंद्रह ट्रेनें बनकर चलती हैं और पंद्रह ट्रेनें अपनी यात्रा को यहाँ पर समाप्त करती हैं। यहाँ से होकर गुजरने वाली ट्रेनें कुछ इस प्रकार की हैं, जिसमें आठ राजधानी एक्सप्रेस, तीन गरीब रथ एक्सप्रेस, छत्तीस मेल एक्सप्रेस, दो एसी एक्सप्रेस, पाँच एसी सुपरफास्ट एक्सप्रेस, दो मेमो ट्रेन्स, छः संपर्क क्रांति ट्रेन, ग्यारह दुरंतो एक्सप्रेस, एक सौ उनसत्तर सुपरफास्ट एक्सप्रेस, पंद्रह हमसफ़र एक्सप्रेस और एक वंदे भारत एक्सप्रेस यहाँ से होकर गुजरती हैं। नागपुर जंक्शन का स्टेशन कोड है NGP और यहाँ से करीबी रेलवे स्टेशन है नागपुर मोतीबाग एक किलोमीटर की दूरी पर, अजनी तीन किलोमीटर की दूरी पर, इतवारी जंक्शन चार किलोमीटर की दूरी पर, इतवारी चार किलोमीटर की दूरी पर, कलमना छः किलोमीटर की दूरी पर, गोधनी सात किलोमीटर की दूरी पर, भांडेवाड़ी हाल्ट नौ किलोमीटर की दूरी पर, खापरी बारह किलोमीटर की दूरी पर, भारतवाड़ा चौदह किलोमीटर की दूरी पर और कोराडी पीएच चौदह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो चलिए जानते हैं नागपुर जंक्शन से कितनी ट्रेनें बनकर चलती हैं, जिसमें train number double two one three seven Nagpur Ahmedabad Prerna express, ये ट्रेन हर रविवार, बुधवार और शनिवार को सुबह आठ बज के पंद्रह मिनट को नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर रात में बारह बज के पैंतालीस मिनट को अहमदाबाद जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल नौ सौ सत्तावन किलोमीटर की दूरी सोलह घंटे तीस मिनट में पूरी करती है और चौदह स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number zero one two zero three Nagpur Amla MEMU special, ये ट्रेन रोज़ाना सुबह नौ बज के दस मिनट को नागपुर जंक्शन से रवाना होती है और दोपहर में एक बजे आमला जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल एक सौ अड़सठ किलोमीटर की दूरी तीन घंटे पचास मिनट पूरी करती है और अठारह स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number double two one seven five Nagpur Jaipur weekly express, ये ट्रेन हर गुरुवार को सुबह दस बज के पच्चीस मिनट को नागपुर जंक्शन से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह दस बज के तीस मिनट को जयपुर जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल तेरह सौ इकतीस किलोमीटर की दूरी तेईस घंटे पचपन मिनट पूरी करती है और बीस स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number two zero eight two six Nagpur Bilaspur Vande Bharat express, ये ट्रेन सप्ताह में शनिवार छोड़ के हर दिन चलती है। ये ट्रेन दोपहर में दो बज के पाँच मिनट को नागपुर जंक्शन से रवाना होती है और शाम में सात बज के पैंतीस मिनट को बिलासपुर पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल चार सौ बारह किलोमीटर की दूरी पाँच घंटे तीस मिनट पूरी करती है और चार स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number zero double one three nine Nagpur Madgaon special, ये ट्रेन हफ्ते में बुधवार और शनिवार को दोपहर में तीन बज के पाँच मिनट को नागपुर जंक्शन से रवाना होती है और एक रात चलकर शाम में पाँच बज के पैंतालीस मिनट को मड़गांव जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल तेरह सौ तीस किलोमीटर की दूरी छब्बीस घंटे चालीस मिनट पूरी करती है और तेईस स्टेशनों पर ट्रेन रुकती है। इस ट्रेन की यात्रा से पहले इसके चलने की तारीख एक बार ज़रूर मालूम कर लें।
Train number double one four zero three nagpur Kolhapur express, ये ट्रेन हर मंगलवार और शनिवार को दोपहर में तीन बज के पंद्रह मिनट को नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर दोपहर में एक बज के तीस मिनट को कोल्हापुर पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल एक हज़ार अड़तीस किलोमीटर की दूरी बाईस घंटे पंद्रह मिनट पूरी करती है और बीस स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number double two one four two nagpur Pune Humsafar express, ये ट्रेन हर शुक्रवार को दोपहर में तीन बज के पंद्रह मिनट को नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह छः बज के पच्चीस मिनट को पुणे जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल आठ सौ पचासी किलोमीटर की दूरी पंद्रह घंटे दस मिनट पूरी करती है और छः स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number double two one two five nagpur Amritsar AC superfast express, ये ट्रेन हर शनिवार को शाम में पाँच बज के पचास मिनट को नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर शाम में सात बजे अमृतसर जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल पंद्रह सौ इकतालीस किलोमीटर की दूरी पच्चीस घंटे दस मिनट पूरी करती है और नौ स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number one two one three six nagpur Pune superfast express, ये ट्रेन हर सोमवार, बुधवार और शनिवार को रात में छः बजे नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह नौ बज के तीस मिनट को पुणे जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल आठ सौ पचासी किलोमीटर की दूरी पंद्रह घंटे तीस मिनट पूरी करती है और सोलह स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number one two one one four nagpur Pune Garib Rath express, ये ट्रेन हर रविवार को, मंगलवार और शुक्रवार को शाम में छः बजे नागपुर जंक्शन से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह नौ बज के तीस मिनट को पुणे जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल आठ सौ पचासी किलोमीटर की दूरी पंद्रह घंटे तीस मिनट पूरी करती है और दस स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number zero one three two three nagpur Amla MEMU special, ये ट्रेन रोजाना शाम में छः बज के दस मिनट को नागपुर से रवाना होती है और रात में दस बज के दस मिनट को आमला जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल एक सौ अड़सठ किलोमीटर की दूरी चार घंटे में पूरी करती है और अठारह स्टेशनों पर ट्रेन रुकती है। Train number one two nine two four nagpur doctor Ambedkar Nagar superfast express, ये ट्रेन हर बुधवार को शाम में सात बजे नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह छः बज के पैंतीस मिनट को डॉक्टर अंबेडकर नगर पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल छः सौ उनतीस किलोमीटर की दूरी ग्यारह घंटे पैंतीस मिनट पूरी करती है और बारह स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number one two nine one four nagpur Indore weekly superfast express, ये ट्रेन हर सोमवार को शाम में सात बजे नागपुर से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह छः बज के पचास मिनट को इंदौर जंक्शन पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल छः सौ तिरपन किलोमीटर की दूरी ग्यारह घंटे पचास मिनट पूरी करती है और दस स्टेशन पर ट्रेन रुकती है। Train number one double two nine zero nagpur Mumbai C S M T Duronto express, ये ट्रेन रोजाना रात में आठ बज के चालीस मिनट को नागपुर जंक्शन से रवाना होती है और एक रात चलकर सुबह आठ बज के पाँच मिनट को मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस पहुंच जाती है। ये ट्रेन कुल आठ सौ पैंतीस किलोमीटर की दूरी ग्यारह घंटे पच्चीस मिनट पूरी करती है और तीन स्टेशनों पर ट्रेन रुकती है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए। धन्यवाद।